MP अध्यापकों की क्रमोन्नति उन्नीस सौ अट्ठानवे एवं 2006 से 2008 तक नियुक्त, एक जनवरी से वेतन वृद्धि मिलेगी। क्रमोन्नत और समयमान की आस लगाए हमारे साथियों के लिए कुछ महत्वपूर्ण तथ्य और सुझाव। वन समयमान, क्रमोन्नत वेतन के लिए सेवा की गणना प्रथम नियुक्ति दिनांक व प्रथम पद से की जाएगी, पदोन्नत पद के आधार पर सेवा की गणना नहीं की जाएगी। दो, आपको समयमान, क्रमोन्नति मिलने पर कौन सा वेतनमान मिलेगा, इसका निर्धारण प्रथम नियुक्ति के पद के वेतन के आधार पर किया जाएगा। उदाहरण एक जुलाई अट्ठानवे में नियुक्ति शिक्षाकर्मी वर्ग दो की पदोन्नति वर्ष एक जनवरी दस को वरिष्ठ अध्यापक पद पर हुई तो उन्हें दिसंबर 24 30 माइनस पैंतीस वर्ष वाला क्रमोन्नत वेतन मानदेय होगा और एक जुलाई 22 से दूसरी क्रमोन्नति ग्रेड पे 4200 के इंडेक्स में प्राप्त होगी। दिनांक 1 अगस्त 2001 द्वितीय समयमान वेतन दिनांक। उदाहरण संविदा शाला शिक्षक वर्ग एक नियुक्ति दिनांक 1 अगस्त 2001 द्वितीय समयमान वेतन दिनांक 1 अगस्त 2021 से लगेगा और ग्रेड पे 5400 के इंडेक्स प्राप्त होगा। तीन समयमान क्रमोन्नत वेतन की तिथि के पहले पदोन्नति हो गई है तो क्रमोन्नति तिथि को वेतन में कोई बदलाव नहीं होगा और क्रमोन्नति के बाद क्रमोन्नत वेतनमान वाले पद में ही पदोन्नति मिलती है तो भी वेतन में कोई बदलाव नहीं होगा। चार समयमान वेतन केवल ऐसे नवीन शिक्षकों मिलेगा जो शिक्षा कर्मी वर्ग शून्य एक, संविदा शाला शिक्षक वर्ग शून्य एक और उच्च माध्यमिक शिक्षक के पदों पर सीधे नियुक्त हुए हैं। पांच काल्पनिक वेतन निर्धारण की स्थिति हमारे संवर्ग में एक जनवरी 16 के बाद और एक जुलाई 18 के पहले के प्रकरणों में उत्पन्न होगी। यह स्थिति छोटा माँ शिक्षकों के प्रकरणों में सबसे ज्यादा सामने आएगी, क्योंकि अध्यापक संवर्ग के हमारे लिए 12 वर्ष की क्रमोन्नति का नियम था। अब उच्च माध्यमिक शिक्षक को 10 वर्ष के समय मान का आदेश हुआ है तो बड़ी दुविधा की स्थिति निर्मित हो रही है। काल्पनिक गणना के प्रकरणों में समयमान की तिथि 10 वर्ष पश्चात रहेगी, बस वेतन और एरियर का निर्धारण 1 जुलाई 2018 से किया जाएगा। संविदा शाला शिक्षक वर्ग एक, वर्ग दो, वर्ग तीन, शून्य एक, शून्य एक, शून्य छह से आठ जून तीस तक नियुक्त संविदा शाला शिक्षक वर्ग एक, वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे में नियुक्त शिक्षा कर्मी वर्ग माइनस एक। क्रमोन्नति और समयमान में वेतन निर्धारण के समय विशेष ध्यान दें। जिन्हें 2 जनवरी से 1 जुलाई तक क्रमोन्नति समयमान मिल रहा है, ऐसे साथी क्रमोन्नति आदेश पश्चात वेतन निर्धारण के समय जुलाई की नियमित वार्षिक वेतन वृद्धि प्राप्त करके क्रमोन्नत वेतन निर्धारण करने का विकल्प अपने डीडीओ को दें। इस प्रकार आपको वार्षिक वेतन वृद्धि प्रदान करके उच्च वेतन में वेतन निर्धारण किया जाएगा और आपको भविष्य में 1 जुलाई को ही नियमित वार्षिक वेतन वृद्धि प्राप्त होगी। परंतु ये शिक्षक क्रमोन्नत तिथि को वेतन निर्धारण करने का विकल्प चयन करते हैं तो उन्हें वार्षिक वेतन वृद्धि 1 जनवरी से प्राप्त होने लगेगी। उन्हें ये लाभदायक महसूस होता हो परंतु यह उनके हित में नहीं रहेगा। इस प्रकार वेतन निर्धारण होने से वे अपने से कनिष्ठ 2 जुलाई से 1 जनवरी तक क्रमोन्नत से एक स्टेप कम।
पर वेतन पाएंगे। एक अन्य बात का हमें ध्यान, क्रमोन्नत साथी अपने एरियर का गणना पत्रक अपने डीडीओ से अवश्य प्राप्त कर ले। यह उन्हें आयकर घोषणा पत्र के समय फार्म दस ई जमा करने के लिए काम आएगा और वे आयकर भुगतान से बच सकेंगे। दस ए आयकर घोषणा पत्र के समय हम तैयार करवा देंगे। इस प्रकार की अपडेट जानकारी के लिए हमारे चैनल से जुड़े। अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज पहले सब्सक्राइब कर ले और पास में जो बेल आइकन है उसे आल पर सेट कर दे। धन्यवाद।